Operations executive एक ऐसी profile है जिसकी तरफ हर कोई भाग रहा है। जैसे ही एक स्टूडेंट अपनी स्टडी फिनिश करता है, उसके तुरंत बाद वो सोचता है कि मेरा किसी भी कंपनी में ज्वाइन हो जाए, किसी भी तरह से मेरे ऊपर से फ्रेशर का टैग हट जाए ताकि मैं आगे कंपनी चेंज कर सकूँ। तो क्या आपने कभी सोचा है कि आप जिस profile को ज्वाइन करने जा रहे हैं उस profile में आपकी कितनी प्रोग्रेस है, आपके कितने लेवल्स होंगे, कहाँ तक आप अपने करियर को लेके जा सकते हैं और कितना सैलरी आप इंक्रीज करा सकते हैं इस profile से। इसी तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे माइंड में आते हैं। एज ए फ्रेशर मेरे माइंड में भी आए थे जब मैंने कंपनी से स्टार्टअप किया था, राइट। तो आज मैं कोशिश करूंगा कि आपके operations executive की profile से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे क्लियर कर पाऊं। अगर फिर भी कोई डाउट आपका रह जाता है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में करके पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं what is operations executive या what is operations management. देखो, किसी भी कंपनी में या फैक्ट्री में जितनी भी ऑपरेशनल एक्टिविटीज होती हैं like production, quality control, management, training, right, input output, ये सारी एक्टिविटीज एक operations मैनेजमेंट या operations department देखता है, राइट। अब एक एग्जाम्पल के लिए आपने देखा होगा एमआर जो मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव कैंडिडेट्स होते हैं, ठीक है, जब वो ऑफिस से निकलता है मार्केट में जाने के लिए, मीटिंग्स के लिए या फिर किसी डॉक्टर से मिलने के लिए या फिर कोई अपॉइंटमेंट मिला है उसके लिए, तो सबसे पहले वो ऑफिस में रिपोर्ट करके जाएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे ही वो शाम को लॉग आउट करेगा अपने सिस्टम से, तो ऑफिस में बाहर से या ऑफिस आकर के इन्फॉर्म करेगा कि मैंने आज इतनी मीटिंग्स ली, इतने डॉक्टर्स से मिला, इतने अपॉइंटमेंट्स हैं, इतने प्रपोजल्स हैं, इतने फॉलोअप्स हैं जिन पर मैं कल या आज मैंने काम कर चुका हूँ, राइट। तो जो रिपोर्ट करेगा वो ऑपरेशन होगा जो उसको देखेगा। इसके अलावा सप्लाई चेन की बात करें, जितनी भी प्रोडक्शन हो रही है, इतना भी क्वालिटी हो रहा है, इतना भी मटेरियल आ रहा है जा रहा है, कितना सेल होगा, वो सारा ऑपरेशन देखता है, ठीक है। अगर हम बात करें लॉजिस्टिक्स डिपार्टमेंट की, तो वहां भी जितना भी इनपुट आउटपुट हो रहा है वो सारा ऑपरेशन मैनेजमेंट देखता है। तो कह सकते हैं कि किसी भी कंपनी में या फैक्ट्री में operations मैनेजमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है। अब यहां हम बात करेंगे कि भाई आपके कितने लेवल्स हैं, कितना लेवल्स तक आप जा सकते हो इस फील्ड में। देखो, जब आप एज ए फ्रेशर किसी कंपनी को ज्वाइन करते हैं और इसी डिपार्टमेंट में आ रहे हैं, तो आपका जो पोस्ट रहेगा वो रहेगा operations executive as a fresher, ठीक है। और ये पोस्ट चलेगी आपकी तकरीबन 18 महीने, डेढ़ साल तक ये चलेगा। और डेढ़ साल के बाद आप ऑटोमेटिकली सीनियर operations executive में कन्वर्ट हो जाएंगे। ये कंपनी की ओर से एक ऑफर होता है कि भाई आपको कोई टेस्ट नहीं देना, आपने हमारे साथ डेढ़ साल बिताया है तो हम आपको एज ए ऑफर कर लीजिए या आपको एक प्रमोशन है कंपनी की ओर से, सीनियर operations executive आप बन जाते हैं।
ठीक है, अब यहाँ से आपकी एक्चुअल जर्नी स्टार्ट होती है कि भाई अब कंपनी आपको ऑफर नहीं देगी, अब अगर कंपनी ऑफर देगी तो आपके स्किल्स और आपके टैलेंट के बिहाफ पर। नेक्स्ट जो डेजिग्नेशन है वो है आपका प्रोसेस स्पेशलिस्ट या मैनेजमेंट ट्रेनी। ये कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है, कहीं आपके प्रोसेस स्पेशलिस्ट होते हैं, कहीं आपके मैनेजमेंट ट्रेनिंग। ठीक है, अब इस profile के लिए आपने फाइट करनी होती है। जैसे ही आप सीनियर बनते हैं, सीनियर बनने के दो साल या डेढ़ साल के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं इस पोस्ट के लिए। अब यहाँ पर आपको प्रोसेस की कंप्लीट नॉलेज, डैशबोर्ड क्या है वो पता होना चाहिए। ठीक है, आपकी कॉम्स स्किल्स ये बेस्ट होनी चाहिए और आपने आगे क्या-क्या ड्रीम बना रखे हैं ये सब कुछ क्लियर होना चाहिए। अब इस पोस्ट को पाने के लिए आपने क्या करना है, आपके यहाँ पर टेस्ट भी होंगे, इंटरव्यूज भी होंगे, कॉम्स स्किल्स चेक की जाएगी, प्रोसेस की नॉलेज चेक की जाएगी, आपके अंदर कितनी क्षमता है आगे बढ़ने की, वो सब कुछ चेक किया जाएगा। इन सब के बाद आपको ये पोस्ट मिलती है। अब सपोज करो आप मैनेजमेंट ट्रेनिंग बन गए, इसके बाद कौन सी पोस्ट रहेगी, वो रहेगी आपकी टीएल, टीम लीडर। आपके, अ, स्पेशलिस्ट बनने से दो साल या ढाई साल के बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे टीएल के लिए। टीएल के लिए आपको यहाँ बेहतरीन तरीके से फाइट करनी है। यहाँ पर आपकी क्षमता देखी जाएगी कि आप टीम को कितने अच्छे से मैनेज कर पा रहे हैं। एज ए स्पेशलिस्ट आपने टीम को अच्छे से मैनेज किया या नहीं, टीम बॉन्डिंग क्या रही है आपकी, अ, टीम के प्रति नॉलेज क्या है आपकी, टीम में कितने मेंबर्स हैं जो आपसे बहुत खुश हैं, जो आपको अपना टीएल बनता हुआ देखना चाहते हैं। तो ओवरऑल ये टीम बॉन्डिंग आपकी यहाँ पर देखी जाएगी। इसके अलावा प्रोसेस की नॉलेज, आपकी कॉम्स स्किल्स, आपका लीडरशिप क्वालिटीज़, ये सारी चेक की जाएंगी। आपके इंटरव्यूज, टेस्ट, आपके मल्टीपल राउंड्स, ये भी हो सकते हैं फॉर टीएल, ध्यान रखना। ठीक है, तो आपकी चौथी पोस्ट ही हो गई। इसके बाद आपकी आती है असिस्टेंट मैनेजर यानी एएम, देन आपका मैनेजर, उसके बाद यूनिट मैनेजर, उसके बाद सीनियर मैनेजर, देन देन आपकी पोस्ट बढ़ती चली जाती है। तो इस profile में आपकी मल्टीपल लेवल्स हैं। अगर आपने तरीके से और एक टाइम के रहते हुए ये लेवल्स को अचीव किया तो आप अनएक्सपेक्टेड सैलरी और अनएक्सपेक्टेड, अ, करियर ग्रोथ पा सकते हैं इस profile में। अब जानते हैं कि इस profile में सबसे हाईएस्ट पोजीशंस कौन सी होती हैं और अगर आप, अ, you know कि अपने करियर को एक तरीके से लेके जाते हैं तो आप कहाँ तक पहुंच सकते हैं। सबसे हाईएस्ट पोजीशन जो रहती है वो रहती है आपके यहाँ पर सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। इसके बाद आपका सीएफओ एंड सीओओ। सीओ होता है चीफ ऑपरेशंस ऑफिसर, जो डायरेक्ट रिपोर्ट करता है सीईओ को। आप यहाँ पर यहाँ तक भी पहुंच सकते हैं अपनी स्किल्स और नॉलेज एंड टेन्योर के बिहाफ पर, राइट। अब बात करते हैं कि भाई सैलरी कितनी मिलेगी, आपको पे आउट क्या मिलेगा और कितना परसेंट इंक्रीमेंट होता है ईयरली और आपके इंसेंटिव्स प्लान क्या होते हैं। देखो बीपीओस केपीओस में operations executive for freshers के लिए 2.25, 2.5 और 3 लाख पर एनम से सैलरी स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा आपके इंसेंटिव्स होते हैं, आपके, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार तक इंसेंटिव्स जा सकते हैं, जो आपके प्रोसेस और कंपनी पर डिपेंड करता है। ठीक है, इसके बाद सीनियर ऑपरेशंस के लिए सैलरी आपको यहाँ पर टेन ट्वेल्व परसेंट इंक्रीज होती है एज पर मार्केट करेक्शन। ठीक है, थर्ड पोजीशन आपकी जो है स्पेशलिस्ट और मैनेजमेंट ट्रेनिंग की, उसमें भी आपको ट्वेल्व फिफ्टीन तक परसेंट बढ़ सकती है आपकी as per your company norms. TL के लिए आपको यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट तक इंक्रीमेंट हो सकता है। ठीक है, और बचा आपका A M, assistant manager, manager, उनका फिर आपको एक्स्ट्रा ही लगता है। ठीक है, तो इस तरह से आपको यहाँ पर पैकेजेस बढ़ते हैं। अब बात करें हम लोग टारगेट रहेंगे या टारगेट्स नहीं रहेंगे। ऑपरेशंस मैनेजमेंट के profile में आपका कोई टारगेट नहीं है। बाकी वर्क प्रेशर रह सकता है कभी-कभी कि आपको, you know day and आपकी अगर डीलिंग ज़्यादा हो रही है या फिर आपका पीक टाइम आ रहा है या फिर आपको क्लाइंट से ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, तो वहाँ आपका वर्क प्रेशर रह सकता है, बट वो भी लिमिटेड है। ऐसा नहीं कि आपको एवरी टाइम वर्क प्रेशर रहेगा। टारगेट्स आपके ऐसे नहीं होंगे कि भाई सेल्स है तो आपको इतनी सेल निकाल कर देनी है, इतने क्लाइंट्स बना कर देने, इतने प्रोडक्ट्स आपको बेचने बेचने, ऐसा कुछ भी नहीं रहता है। ठीक है, तो इनमें जो कंपनीज आती हैं, जो टॉप की एमएनसीज कंपनीज हैं, लाइक आपका metlife global support centre है, आपका ई एक्सएल सर्विसेज है आपकी, ठीक है, आपकी Accenture है, आपका जेनपैक्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है, आपका इन्फोसिस है, इन कंपनीज के साथ आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइस इस तरह से आप यहाँ पर अपने करियर की शुरुआत कर सकते हैं, बट आपने फोकस करना होगा अपनी लर्निंग्स पर और अपने टेन्योर पर। अगर आप एक कंपनी के साथ जुड़े हैं तो आप कंपनी चेंज कर सकते हैं सेम profile में, बट ऐसा नहीं कि आपने चेंज कर दिया, अपना profile ही चेंज कर दिया, तो वहां आपका करियर गैप भी देखने को मिल सकता है। सो I hope guys कि आपका operations executive, operations management की profile से बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में करके पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई तुरंत मिल जाएगा। सो गाइस वीडियो करूंगा यही वाइंड अप, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी ताज़ा जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much.